हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? होप कि आप सब अच्छे होंगे। आपका स्वागत है Aquarium Cherish में। गाइस, आपने बहुत सपोर्ट किया हमारे चैनल को, बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं आप हमारे चैनल को, उसके लिए बहुत बहुत thank you. और गाइस, आपने इतना सपोर्ट किया है तभी हमारा चैनल यहाँ तक पहुँच पाया है। उस सभी के लिए हमारी पूरी टीम की तरफ से आपका बहुत ही ज़्यादा thank you. तो गाइज़, आपने जैसा देखा होगा कि लास्ट 2 वीक से मैंने कोई वीडियो नहीं डाला। उसका रीज़न था कि मैं अपने बहुत सारे कामों में बिज़ी था। गाइज़, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ये मेरा कोई प्राइमरी बिजनेस या प्राइमरी चीज़ नहीं है। This is my one of the hobby which I actually go through in our regular days. So guys, मैंने स्पेशली आज ये वीडियो डालने का इसलिए टाइम निकाला क्योंकि आज मेरे डैड का बर्थडे है। तो सबसे पहले तो wish you very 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 happy birthday to my dad. जो भी कुछ आज मैं सीखा हूँ, जो भी कुछ आज जहाँ पे भी मैं हूँ, उन सब में मेजर कंट्रीब्यूशन मेरे डैड का है। तो गाइज, आज हम बात करेंगे कि how my this hobby has started और मैं कहाँ से मेरी हॉबी कहाँ तक पहुँची। तो गाइज़, मैं ये हॉबी स्टार्ट हुई जब मैं लगभग क्लास 12th में था। तो गाइज़, क्या था कि मेरे पापा को बहुत ज़्यादा शौक था इन सबको, फिशेस का, aquarium का। एक्चुअली एक डॉक्टर था मेरे यहाँ, जो मेरे फैमिली डॉक्टर हैं, SK महाजन करके। उन्होंने क्या एक अपने जो क्लिनिक में आउटडोर में एक पॉन्ड बना रखा था और उसमें छोटी छोटी जैसे स्मॉल कोई और गोल्ड फिश वोल्ड फिश डाल रखी थी। तो पापा जब भी वहाँ पे मतलब मेरे को दिखाने जाते थे या मतलब मेरे भाई बहन को दिखाने जाते थे, तो उस पॉन्ड को देख के बहुत ही अट्रैक्ट होते थे और बहुत ही ज़्यादा होते थे। तो उस टाइम मैं बहुत छोटा था, मुश्किल से शायद 7th या 8th में होऊंगा। तो उस चीज़ को देख के मैं भी काफ़ी अट्रैक्ट होता था। बट गाइस, उस टाइम पे क्या था ना कि पैसे होते नहीं थे, आपको पता है, और उसकी वजह से उस टाइम पे ये हॉबी थोड़ी कॉस्टली भी थी, अभी तो थोड़ी सस्ती भी हो गई है। तो कभी मतलब मेरे पापा ने चाह के भी मतलब कि aquarium ओन नहीं कर पाए। तो उसके बाद गाइस, एक बार मेरे को याद है कि मैं जब IIT JEE की मैंने कोचिंग करी तो वहाँ पे एक टीचर था मेरा, उसका नाम था संजय चौहान। अगर आप कानपुर से हैं और आप कानपुर के बारे में जानते हैं तो कानपुर में एक कोचिंग मंडी है IIT JEE की। तो वहाँ पे एक संजय चौहान करके केमिस्ट्री टीचर थे, तो उन्होंने एक बहुत ही बड़ा aquarium रखवाया था।
तो पापा जब मेरा एडमिशन कराने गए थे तो वहाँ पे भी देख के पापा बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते थे। इवन उनके पास टर्टल्स भी थे, तो उन्होंने छोटे बाउल में टर्टल्स रखे हुए थे, उसको भी देख के पापा ने उसके बारे में मतलब हमारे टीचर से बात की और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट हो गए थे। तो मतलब जब पापा इस तरह का मतलब देखते थे, उसके बारे में बात करते कि देखो कितना अच्छा है और देखो ये है, इस चीज़ों के बारे में बताते थे, तो उससे मेरे दिल में जो ये इस हॉबी धीमे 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 बढ़ती गई, वो मेरे को कभी पता ही नहीं चला। बट गाइस क्या था ना कि जब आपके पास पैसे नहीं होते हैं ना, तो आप कितनी भी ख्वाहिशें कर लो, कितना भी मतलब हॉबी क्रिएट कर लो, क्या करोगे गाइस, ठीक है ना। तो बात और इवन मतलब जैसे हम लोग कहीं कभी नानी के घर जाते थे या कभी मौसी के घर जाते थे, हमारी सब मतलब नानी मौसी भी मतलब कानपुर में ही रहती हैं, तो कभी भी स्कूटर से पापा हम सबको ले जाते थे, तब मैं आगे खड़े होता था और मम्मी और पापा जाते थे। तो कभी भी रास्ते में कोई भी aquarium, अब कानपुर में जो aquarium की शॉप्स होती है वो उसमें क्या होता है गाइस, जो एक्वेरियम्स होते हैं वो बाहर की तरफ रखते हैं ताकि लोग उनको देख के अट्रैक्ट हो। तो पापा कभी भी देखते थे, पापा देखते देखो aquarium शॉप है, हम भी एक लेंगे और सोचा है या ऐसे बनाएंगे वैसे बनाएंगे। और गाइस ये तो ठीक चीज़ है, इससे पहले भी एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये चीज़ मतलब मेरे परिवार के ब्लड में आई, उसके बारे में बताता हूँ गाइस। मेरे बाबा जो हैं, जो अभी इस दुनिया में नहीं है, वो अपने टाइम पे हमारे पास गाइस बहुत ही बड़ा गार्डन है, मतलब हमारे पास काफ़ी बड़ा गार्डन है। इवन अब जो जितना बड़ा गार्डन है उससे बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा मेंटेन गार्डन पहले था मेरे बाबा के टाइम पे। और मेरे बाबा को बहुत ज़्यादा शौक था ये क्या बोलते हैं पेड़ पौधों का और नेचर का। तो उस टाइम पे गाइस जैसे बहुत बड़े बड़े गमले होते हैं ना, अभी तो छोटे गमले आप देखे होंगे, मतलब काफ़ी बड़े बड़े, मतलब मेरी कमर तक के गमले मेरे बाबा के पास थे। और उन्होंने उसी मतलब गमलों में पेड़ लगा रखे थे और उस पेड़ लगा के उसी में उन्होंने मछलियाँ पाल रखी थी गाइस। और वो मछलियाँ मतलब जैसे अगर देसी लैंग्वेज में बोले तो उसको मांगूर बोलते हैं, या फिर जो छोटी छोटी मछलियाँ खाई नहीं जाती फ्रेंड्स, उसी टाइप की मछलियाँ उन्होंने पाल रखी थी। तो गाइस वहाँ से मतलब आप समझिए मेरे परिवार में ये चीज़ धीमे धीमे आई। बट क्या होता है ना गाइस, जब भी आपके परिवार में ये चीज़ धीमे धीमे आती है, अब उस पर डिपेंड होता है कि उस चीज़ का असर किस आदमी पे सबसे ज़्यादा होता है। तो उस ऑब्वियसली मेरे पापा 4 भाई हैं, उन पर इतना असर नहीं पड़ा, बट मेरे पापा हमेशा से मतलब जब से मैं उनके साथ हूँ हमेशा से वो इस चीज़ को देख के बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो मतलब वो फिश aquarium या aquarium, मतलब इवन वो मेरे एक्वेरियम्स को देख के काफ़ी अट्रैक्ट हो जाते हैं, मतलब वो काफ़ी बोलते हैं कि ये क्या है, काफ़ी पूछते हैं उसके बारे में। तो गाइज फिर क्या हुआ, तो ऑब्वियसली जब तक मैं अर्न नहीं करता था तब तक पापा ने कोई भी aquarium ओन नहीं किया गाइस। मतलब ऑब्वियसली वो बाबा के टाइम पे था, फिर वो ख़त्म हो गया, उतना ज़्यादा मेंटेन नहीं हो पाया। अभी भी बगीचा है गाइस, बट वो मछलियाँ वछलियाँ उतना नहीं है। फिर क्या हुआ, फिर एक बार I guess 3 से 4 साल पहले की बात है ये, जब मैं घर पे था और पापा का बर्थडे शायद नेक्स्ट डे, जस्ट आज 6 जून को पापा का बर्थडे होता है, तो शायद 4 जून या 5 जून की बात है। हमने प्लान किया, मैं और मेरी सिस्टर है, शीतल है उसका नाम, अभी मैं उसका नाम ले रहा हूँ, बहुत खुश हो जाएगी इसको देख के। तो हमने वो प्लान किया कि हम इस बार पापा को aquarium गिफ्ट करेंगे। तो गाइस क्या है कि मेरा घर भी मतलब जगह तो है, काफ़ी बड़ा भी है, बट अभी वो उतना मतलब वेल फर्निश नहीं है कि वहाँ पे इस तरह के मतलब ये मतलब एक्वेरियम्स और ये सारी चीज़ें सजाने वाली रखी जाएँ। तो इसीलिए शायद पापा अवॉइड करते थे पैसे होने के बावजूद भी। तो फिर हमने प्लान किया कि एक aquarium छोटा सा, लगभग उसका साइज शायद 1 फीट उसका लेंथ था, 1.5 फीट हाइट था और 1 फीट ही उसका डेप्थ था। तो वो हमने हमारे जस्ट पास में एक फ़िश शॉप है, वहाँ से गए। तब मेरे को मतलब उतना ज़्यादा डिटेल नहीं पता था आज से 4 साल पहले, क्योंकि वो जस्ट एक स्टार्टिंग था मेरे लिए हॉबी में जाने के लिए। इवन उस चीज़ में मतलब मैं इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं हुआ था, बस मैंने ये सोचा था कि चलो पापा को गिफ्ट करना है इसलिए जा। बट वहाँ पे उस फिश शॉप पे जाके जो अपने आप मैंने उस aquarium को ख़रीदा और उसमें फिर पूरा सेटल किया और किया, तो गाइस वहाँ से जो मतलब एक you can say jump आया ना मेरे इस इंटरेस्ट में, वो एक था। अब गाइस मैं जो मेरा जो होम टाउन है वो कानपुर है, और जो मैं जॉब करता हूँ, जो लोग जानते हैं मेरे फेसबुक प्रोफाइल पे गए होंगे उनको पता होगा, जो नहीं जानते हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि I am working as a scientist in ministry of science and technology. तो मेरा जो फ्रंट प्रोफेशन है वो बेसिकली एज अ साइंटिस्ट है, to develop technologies in different electronics domain and to help the industries and to serve our nation. तो ये मेरा primary you can say profession है। तो बेसिकली आफ्टर that क्या हुआ कि जब उस टाइम हमने गिफ्ट किया, सेटल किया, तो वहाँ से क्या हुआ, डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस मेरे सिस्टर, क्योंकि मैं तो वहाँ से आ गया गाइस, तो मेरे सिस्टर डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस बना के देखती थी। फिर मैं इस चीज़ पे पता नहीं मेरे अंदर कैसे वो चीज़ धीमे धीमे इंटरेस्ट डेवलप होते गई, उस चीज़ को मैं देखता। फिर मैंने यहाँ पे मतलब मैं राजस्थान में जहाँ जॉब करता हूँ यहाँ पे भी मैंने बहुत कोशिश की कि आसपास से कहीं से मैं मतलब aquarium रखने का कोशिश किया, बट गाइस ऑब्वियसली मतलब आसपास कोई भी शॉप नहीं थी ना कुछ था।
फिर गाइस क्या हुआ, उसके बाद जब मैंने वो चीज़ गिफ्ट करी पापा को तो पापा भी काफ़ी खुश हुए। उस टाइम तो थोड़ा गुस्सा उन्होंने दिखाया कि क्यों ले आए, ये है वो है, जैसे पेरेंट्स का नेचर होता है ना कि कोई भी वो फिजूल खर्ची, उनको ये फिजूल खर्ची उस टाइम पे लगा था क्योंकि मतलब उन्होंने खुद भी कभी ख्वाहिश होने के बावजूद भी कभी मतलब नहीं खरीदा। बट बाद में उन्होंने काफ़ी अप्रिशिएट किया। इवन बाद में उन्होंने खुद बहुत सारी फिशेस मतलब खुद ही उसको मेंटेन किया और खुद ही उसको डिफरेंट डिफरेंट फिशेस खरीद के खुद लाए और उसमें ऐड करी। इवन गाइस आप मानेंगे नहीं, हमने एक छोटी सी गोल्ड फिश से लेकर मतलब मेरे पापा ने उस चीज़ को इतना अच्छा मेंटेन किया फिशेस को कि उसमें मॉर्टेलिटी रेट बहुत कम था। गाइस मेरे को लगता है उस टाइम पे मॉर्टेलिटी रेट मतलब शायद एक भी मछली उसमें नहीं मरी नेक्स्ट 1 to 1.5 year में। मतलब छोटी कोई से लेकर पापा ने और मतलब हमारी फैमिली ने उसको, मैं तो वहाँ था नहीं, इतना अच्छा मेंटेन किया कि वो बहुत बड़ी हो गई। इवन 1.5 फीट में मतलब वो काफ़ी बड़ी हो गई। मतलब वो इवन 2 फीट के aquarium के लिए भी मेरे को लगता था बड़ी हो गई। अब अगर आप aquarium hobbyist के नॉलेज से देखें तो वो काफ़ी बड़ी हो गई थी। तो फिर तब भी क्या था कि वो पापा उस चीज़ को कैसे मेंटेन करते हो। मैं पहले अपने हॉबी के बारे में बता दूँ कहाँ से हुआ। फिर मेरी एक बहुत अच्छी फ्रेंड है, उसने मेरे बर्थडे पे यहाँ पे एक मेरे को बाउल गिफ्ट किया गाइस। गाइस वो एक और बहुत बड़ा जंप था मेरी इस हॉबी में। उसमें उसने 2 गोल्ड फिश डाली। उसमें विंटर का टाइम था गाइस और मेरे को इतना नॉलेज था नहीं। तो गाइस क्या हुआ, उसने गिफ्ट करी, मैंने कहा ठीक है। और उसमें मतलब मैं अच्छे से अपने टाइम में मतलब प्रोफेशन में बिजी था या अच्छे से या को मेंटेन नहीं कर पाया और मेरे को इतना नॉलेज भी नहीं था। तो first I guess 3 to 4 days में उनकी डेथ हो गई। तो वो मेरे को बहुत धक्का लगा कि ऐसा क्या हुआ, मतलब कि गोल्ड फिश इसमें मैंने क्या उसका केयर नहीं कर पाया या मैंने क्या गलती कर दी कि वो डेथ हो गई उन 2 गोल्ड फिश की। गाइस वहाँ से मतलब मेरा जो इंटरेस्ट है ना वो आप मानिए मतलब एक्सपोनेंशियली ग्रोथ कर गया। पहले मतलब वो उस aquarium से मेरा मतलब ग्रोथ थोड़ा बहुत हुआ, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट हुआ, बट आफ्टर उस बाउल से और उस बाउल के बाद वो जो 2 गोल्ड फिश की डेथ थी उससे बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट आया। फिर मैं मतलब मेरे पास में एक जगह है भिवानी, वहाँ से जाके एक अपना फ्रेश वाटर सेटअप किया, जो मेरा सबसे पुराना aquarium है, जो मैंने फिश aquarium टूर के वीडियो में शेयर किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरे फिश aquarium टूर के वीडियो में जा सकते हैं, वहाँ देख सकते हैं। वो उसका साइज में 3 फीट का aquarium था, वो मैंने दिखाया। तो वो जब घर भेजा तो पापा अगेन बहुत खुश हुए। फिर पापा बोलते ये aquarium तो बहुत छोटा है, तुम्हारा बहुत बड़ा है। तो उस तरह से मतलब पापा ने भी इंटरेस्ट लिया।
फिर आगे क्या हुआ गाइस, फिर वहाँ से मेरे को फ्रेश वाटर में इंटरेस्ट तो था गाइस, बट मैं प्लांटेड, मैंने नाम सुना कि प्लांटेड नाम की कोई चीज़ होती है और मतलब aquarium में प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं और उसमें फिशेस होती हैं। ये गाइस मतलब एक आप समझिए सेलरी था, मतलब वो थोड़ा प्रोफेशनल भी था और थोड़ा हॉबिस्ट भी था। तो उससे बात होकर मेरा थोड़ा इंटरेस्ट हुआ और फिर मैंने धीमे धीमे सर्च करना, because उस टाइम तक मेरा हॉबी में इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा आ चुका था, मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब मैं उसके डिटेल की फिशेस क्यों मरती हैं, aquarium को साइकिल कैसे किया जाता है, कौन कौन सी बीमारी, मतलब ये सब बेसिक नॉलेज मेरे को ऑलरेडी आ चुका था, मैंने बहुत रिसर्च किया था इस बारे में। और फिर जब प्लांटेड की बारी आई तो प्लांटेड में कहा यार प्लांटेड में कैसे सेटअप किया जाता है ये। फिर यहाँ से पास तो नहीं गाइस, काफ़ी दूर है, लगभग 200 आना जाना तो 200 किलोमीटर्स है। और मैं बाइक से गाइस हम लोग गए वहाँ पे और वहाँ पे फिर उससे कंसल्ट किया और पूरा मतलब डिस्कस किया कि कैसे प्लांटेड aquarium ग्रो कर, तो उन्होंने भी काफ़ी हेल्प किया। फिर वहाँ से भी काफ़ी रिसर्च किया और काफ़ी मतलब इस चीज़ में काफ़ी टाइम इन्वेस्ट किया, काफ़ी ऑब्वियसली फाइनेंशियल इन्वेस्ट किया। फिर प्लांटेड का आप देख सकते हैं, मतलब अभी right now I am having around 4 to 5 planted aquariums, जिसमें डिफरेंट वेरिएशंस हैं। कुछ हमारे नो CO2 aquariums हैं जिसमें CO2 नहीं है, जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं डिस्कस aquarium, इसमें CO2 connection है और इसमें डिफरेंट टाइप जंगल टाइप का थीम दे रखा है और डिस्कस है। और मतलब इस प्लांटेड aquarium हॉबी में फिर मैंने मास्टर करना स्टार्ट किया। ऑब्वियसली मेरे साथ बहुत सारे मेरे स्पेशल फ्रेंड्स और बहुत सारे मतलब लोगों ने हेल्प किया इस चीज़ में, बिना उनकी हेल्प के मैं ये चीज़ कभी भी कैरी नहीं कर सकता था। और इवन इस चैनल में भी उनका फुल पार्टनरशिप है, मतलब अगर शायद वो लोग ना हो तो मतलब मैं कर ही नहीं सकता हूँ इस चीज़ को। तो फिर ये प्लांटेड aquarium ना, तो लास्ट उसके बाद गाइस 2 साल तक मेरा फ्रेश वाटर से उतना इंटरेस्ट हट गया, फिर मैं प्लांटेड aquarium की तरफ डाइवर्ट हो गया। तो लास्ट 2 ईयर में मेरा प्लांटेड एक्वेरियम्स में मैंने खूब सारे aquarium बनाए और डिफरेंट प्लांट्स लगाए, डिफरेंट उसकी टेक्निक सीखी, एक्वास्केपिंग टेक्निक सीखी, मेंटेन कैसे करना है, फर्टिलाइज़र कैसे ऐड करना है, लाइट किस तरह की यूज़ करनी है, DIY क्या टेक्निक्स हैं, तो ये सब चीज़ें प्लांटेड के एरिया में सीखी। तो गाइज उस टाइम तक काफ़ी खर्चा भी हो गया था, लेकिन क्या है भगवान की दया से और मेरे घर वालों के आशीर्वाद से, पापा के ब्लेसिंग से, मेरे बाबा की ब्लेसिंग से, मतलब पैसे का उतना क्रंच नहीं था, इसलिए मैंने इन्वेस्ट किया क्योंकि मैं इंटरेस्ट भी था। फिर गाइस उसके बाद जब ये चीज़ एक सेटल हो गई यार गाइस, मतलब 4 से 5 aquarium उसमें बना दिए, मेंटेन रोज करते हैं, कुछ चेंज कर रहे हैं, कोई नियॉन टेट्रा ऐड कर दिया, ब्लू रैम ऐड कर दिया, डिस्कस ला दिया। मतलब डिस्कस इस aquarium में ऐसा माना, इस हॉबी में ऐसा माना था कि आपने डिस्कस को पाल लिया तो समझ लीजिए हॉबी में फ्रेश वाटर में मतलब इससे मतलब डिफिकल्ट पालने वाली मेरे हिसाब से मछली नहीं है। मतलब डिस्कस सबसे सेंसिटिव है गाइस, अगर आपने उनको और मेरे केस में गाइस मैंने, आप देख ही रहे हो मेरे डिस्कस का साइज, मैं इनको बहुत छोटा लाया था, अभी सारे डिस्कस मेरे पाम साइज के हैं गाइस।
तो मैंने मतलब ये लगभग अभी 1.5 साल से ऊपर के हैं सारे डिस्कस, और मॉर्टेलिटी बहुत ही मिनिमम हुई है गाइस मेरे केस में। तो गाइज क्या हुआ, तो guys memory card fill up हो गया था तो चेंज करने गया था। गाइज प्लीज़ थोड़ा साथ आपने इतना बनाए रखा है तो इस वीडियो में थोड़ा साथ बनाए रखिएगा। तो गाइज आपने इतना साथ दिया है तो थोड़ा सा इस वीडियो को देखिएगा एंड तक, अगर आपको मेरी जो aquarium हॉबी की जर्नी है उसको जानना है। थोड़ी सी वीडियो लंबी होने वाली है। तो गाइज हाँ, तो प्लांटेड में गाइज मैंने मास्टरी, लगभग मास्टरी तो क्या, मास्टर तो आदमी कभी नहीं होता, बट हाँ काफ़ी एक्सपीरियंस मैंने गैदर कर लिया था लास्ट 1-1.5 साल में। मतलब गाइज काफ़ी प्लांटेड aquarium बना लिए थे, नो CO2 plants क्या, नो CO2 aquarium, bowl में श्रिम्प टैंक, और आपको जैसे मैंने बताया कि डिस्कस प्लांटेड में रख लिए थे। तो गाइज हाँ, तो गाइज उस प्लांटेड aquarium के बाद ही, मतलब जब प्लांटेड aquarium मैंने सेटल करना लगभग बंद कर दिए, तब मेरे को एक डिस्कस की बीमारी लगी गाइज। मतलब डिस्कस मैंने देखे, मतलब मैंने इंटरनेट पे देखे थे, बट मैंने जब उनको रियल में देखा तो मैंने मतलब I actually मतलब fall in love with discus guys. मतलब फिर मैंने डिस्कस के बारे में काफ़ी रिसर्च किया, इनको कैसे रखते हैं और ये है वो है, काफ़ी इनके बारे में पढ़ा, क्या ब्रीड होता है, कैसे इनको हेल्दी रख सकते हैं। तो गाइज़ फिर मैंने डिस्कस ख़रीदे, एक बहुत ही अच्छे मतलब सोर्स है वहाँ से ख़रीदा, और काफ़ी मतलब मैंने शायद 3 इंच से 4 इंच से स्टार्ट किया था, 3 इंच से स्टार्ट किया था। सारे डिस्कस जितने आप देख रहे हैं, इसमें कुछ डिस्कस जो नए हैं, बाकी जितने आप बड़े डिस्कस देख रहे हैं ये सब 3 इंच से स्टार्ट हुआ था, इवन ऊपर भी है सब 3 इंच से स्टार्ट हुआ था। और अभी सारे most of the discus 5 size के हैं गाइस। तो वहाँ से स्टार्ट किया, तो उसमें मतलब नेक्स्ट आप बोल सकते हैं कि 6 मंथ्स में डिस्कस में ही उलझा रहा, मतलब पूरा कि discus different type of discus और कैसे उसको रखना है, कैसे उनकी रेगुलर साइकिलिंग करनी है, उनके aquarium का साइकिल करना है, वाटर क्वालिटी कैसे इंपॉर्टेंस है, कितनी मतलब उसमें किस तरह की डिसीज़ होती हैं, उनके क्या ट्रीटमेंट होते हैं, वो चीज़ हो गई। फिर उसके बाद गाइस अचानक मेरे को कुछ वर्ड सुनाई दिया, सॉल्ट वाटर नाम की कोई चीज़ होती है, <laughs> marine aquarium टाइप की कोई चीज़ होती है। मैंने कहा अच्छा ये भी होता है। नहीं गाइस ऐसे नहीं हुआ था, एक्चुअली मैं एक शॉप पे गया था प्लांटेड की कोई फ़िश लेने, वहाँ पे मैंने ये सॉल्ट वाटर aquarium देखा और वहाँ पे मैंने ये येलो टैंक देखी गाइस, एक टैंक में येलो टैंक देखी, तो मैंने बोला मेरे को ये फ़िश चाहिए। तो गाइस उसने बताया कि ये सॉल्ट वाटर में रहती है, ये फ्रेश वाटर। फिर मैंने कहा यार सॉल्ट वाटर नाम की क्या चीज़ होती है? फिर उन्होंने बोला नहीं नहीं ये टोटली डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, ये fresh water totally different concept है सॉल्ट। मैंने कहा अच्छा, तो बस केवल ही केवल मतलब उस येलो टैंक के लव के लिए मैंने ये सॉल्ट वाटर, क्योंकि मेरे को वो रखनी थी गाइस, तो वो चीज़ मतलब मैंने एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया।
फिर गाइस मैं लगभग लास्ट जो 1 ईयर है मेरा हॉबी का रहा है वो totally dedicated to salt water रहा है गाइस। तो अब जैसे देख सकते हैं मेरे लेफ्ट हैंड साइड में ये मैंने एक, because आपको पता है गाइस सॉल्ट वाटर हॉबी बहुत ही कॉस्टली होती है, skimmer लगाना पड़ता है और ऑब्वियसली चेलर लगाना पड़ता है, और अगर आप अच्छा सॉल्ट यूज़ कर रहे हैं रेड सी का तो उसमें भी बहुत कॉस्टली होता है गाइस। तो गाइस काफ़ी मतलब मनी इन्वेस्टमेंट था सॉल्ट वाटर में, इसीलिए मैंने स्टार्ट किया low tech salt water से, जिसमें मैं मतलब कैसे कम पैसे में एक सॉल्ट वाटर aquarium एस्टेब्लिश कर सकूँ गाइस। बस एक चीज़ थी, मैंने ये चीज़ देखी कि मैं मतलब जो भी करता था, जो भी aquarium बनाता था, जितने भी aquarium बनाए, मैंने हमेशा अपने मतलब ऐसा नहीं कि पेरेंट्स को ना नहीं बताया कि खर्चा कर रहा हूँ तो वो गुस्सा आएंगे, मेरे को मतलब पता था कि वो गुस्साते हैं, बट स्टिल मैं हर एक aquarium का वीडियो अपने पापा को और मम्मी को दिखाता था, इवन सिस्टर को दिखाता था। तो मतलब हमेशा गाइज मैं ये बात बोलूँगा, मतलब मेरे पापा ने इवन जब पैसे नहीं भी हुआ करते थे तब भी, और अब तो भगवान की दया से पैसे हैं भी, तब भी मतलब हमेशा उन्होंने अप्रिशिएट किया है गाइस। मतलब उन्होंने मतलब लिटरली मेरे हर एक aquarium की बड़ाई की, क्या कमियां हैं वो बताई, इवन मेरे हर एक वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, और मतलब उसमें जो सजेशंस हैं उनके बारे में उनको कम इन्फॉर्मेशन है। जैसे अभी रिसेंटली उन्होंने सॉल्ट वाटर का मतलब वीडियो देखना स्टार्ट किया, तो वो मेरे से पूछते हैं कि मेरे को ये वाली फिश अपने aquarium में, तो गाइस मेरे घर में भी अभी एक 3 फीट क्रॉस 1.5 फीट क्रॉस 1 फीट का फ्रेश वाटर aquarium है गाइस, उसमें गोल्ड फिश हैं और मतलब डिफरेंट डिफरेंट फिशेज हैं। उसका वीडियो मैं आपको मतलब आने वाली वीडियोस में दिखाऊंगा गाइस। वो मेरे घर पे है, वो भी मैंने खुद ही बनाया अभी रिसेंटली, उसको 6 मंथ्स हो गए गाइस। जैसे मैंने बताया ना कि मेरा 1 फीट वाला aquarium छोटा हो गया था, फिर मैंने उनको शिफ्ट करने के लिए बड़ा aquarium बनाया। तो मतलब वो उन्होंने पूछा कि ये सॉल्ट वाटर की फिशेस कैसे वो अपने aquarium में रख सकते हैं, तो मैंने उनको समझाया कि ये नहीं रख सकती है, बोला नहीं रह लेंगी, फिर भी मैंने मतलब उनको बोला कि नहीं ये टोटली डिफरेंट हॉबी है, ये मर जाएंगी, ये उनमें सर्वाइव नहीं कर सकती फ्रेश वाटर में। तो इस तरह का वो मतलब हर एक वीडियो में इंटरेस्ट लेते हैं और हर एक मतलब फिशेस के बारे में पूछते हैं कि ये फिश बहुत अच्छी लग रही है, ये डिस्कस है कैसे लग रही है, यहाँ नहीं मिलेंगी। और गाइस कानपुर में इतना मतलब लोग इंटरेस्ट नहीं लेते हैं बट मतलब इतने डिस्कस आपको पता है बहुत कॉस्टली होती है और सॉल्ट वाटर फिशेस बहुत कॉस्टली होती हैं। तो वहाँ कानपुर में ये सब मतलब नहीं मिलती, मिलती होंगी तो एक आध फिश शॉप पे मिलती होंगी, मेरे को नहीं पता, बट मतलब वहाँ पे लोग इस तरह के नहीं रखते। वहाँ पे लोग मतलब aquarium रखते हैं तो सिंपल गोल्ड फिश, कोई ये सब रखते हैं। तो गाइज हाँ, तो ये मैं बता रहा था कि मतलब फिर लास्ट 1 ईयर में मैंने सॉल्ट वाटर एक्सप्लोर किया। अभी जैसा कि आपने मेरी सॉल्ट वाटर की सीरीज़ में देखे देखा मैंने कैसे low tech salt water aquarium establish किया, उसके बारे में वीडियोस भी कई काफ़ी सारे पोस्ट किए। अभी गाइस एक और आने वाला प्रोजेक्ट है जिसमें मैं एक high tech salt water tank establish कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट स्टेब्लिश हो गया है गाइस। उसके वीडियोस भी आने वाले टाइम में आपको चैनल पे मिलेंगे। प्लीज़ गाइस सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि मतलब अगर आप लोग सपोर्ट करते हैं ना तो हमको मोटिवेशन मिलता है नई नए वीडियोस बनाने का। तो जैसा कि आपको low tech salt water aquarium है, because कुछ फिशेज ऐसी हैं सॉल्ट वाटर की जो जिनको मैं इसमें नहीं रख सकता गाइस। जैसे अगर येलो टैंक है और let us say surgeon fishes, different surgeon fishes हैं और भी बहुत सारी मतलब फिशेज हैं जो आप लोटेक में, जैसे अच्छे एनिमोन्स हैं और ये सब लोटेक में आप पास नहीं रख सकते, थोड़े टाइम बाद वो मतलब मर जाएंगे, वो थोड़े सर्वाइव नहीं कर पाते, मज़ा नहीं आता है इसमें। मतलब बेसिकली आप क्लाउन रख सकते हैं, मोनो एंजल रख सकते हैं, फॉक्स फिश रखते हैं, इस तरह की मतलब रख सकते हैं। इवन एक आप देख रहे हैं अभी ब्लू टैंक भी है, तो इस तरह की फिशेज हैं जो मतलब अगर आप बहुत ही अच्छे से मेंटेन करेंगे। इसमें वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसमें भी रेड सी का ही skimmer लगा हुआ है, जो छोटा वाला आता है skimmer, वही लगा हुआ है। बट गाइस और इनबिल्ट sump है, जैसा कि मैंने आपको उसमें अपने वीडियो में बताया था। बट गाइस ट्रस्ट मी, अगर आप एडिशनल sump नहीं बनाते सॉल्ट वाटर में ना, और एक अच्छा तगड़ा skimmer नहीं लगाते हैं, तो गाइस काम मतलब बनता नहीं है। मतलब मैंने इस अपने लोटेक में ये चीज़ एक्सपीरियंस की कि आप बहुत अच्छे मतलब एनीमोन्स और बहुत अच्छी फिशेस नहीं रख सकते। ऑब्वियसली आप इसका साइज भी देख रहे हैं, अगर sump को हटा दें तो 2.5 फीट इसका लेंथ है और 1.5 फीट इसका मतलब डेप्थ है और 1.5 फीट इसका हाइट है, तो कोई बड़ी मछली इसमें नहीं रख सकते। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि I have fallen in love with yellow tank, तो उसके लिए गाइस मैंने सोचा एक बड़ा टैंक बनाना है। तो अभी एक टैंक बनाया है, वो सरप्राइज है आप लोग के लिए। वो पूरा उसमें वो एक हाईटेक टैंक है गाइस, सॉल्ट वाटर टैंक। उसमें मतलब आप, मैं सोच रहा हूँ अच्छे एनिमोन्स और अच्छी फिशेज, जैसे बड़ी बड़ी मतलब अच्छी ये क्या बोलते हैं येलो टैंक और डिफरेंट। उसमें मेरा प्लान केवल टैंक्स रखने का ही है, मतलब जितनी भी तरह की टैंक्स होती हैं वो ब्लू टैंक, येलो टैंक और जितने भी तरह की और भी टैंक्स होती हैं वही मेरे रखने का प्लान है। और अच्छे बड़े बड़े एनीमोन्स, टेंटिकल एनीमोन और भी बहुत सारे जो भी एनीमोन्स हैं वो सारे मेरे उसमें यही रखने का प्लान है। तो गाइज ये तो था एक बात। तो अभी पूरा मतलब जो इंटरेस्ट है कम्प्लीटली डाइवर्ट हो चुका है, मतलब ऑब्वियसली इसमें मतलब रहता है प्लांटेड टैंक्स में इंटरेस्ट है। अभी थोड़ा सॉल्ट वाटर के साथ एक नया इंटरेस्ट ये भी आया हुआ है कि कैसे मतलब इस हॉबी को, because यार गाइस आपको पता है इंडिया में मतलब ये हॉबी बहुत कॉस्टली है, तो इस हॉबी को कॉस्ट कैसे कम कॉस्ट में अच्छे से सॉल्ट वाटर हो या प्लांटेड टैंक को रखा जा सकता है और बिगनर्स को कैसे हेल्प किया जाए। तो अभी उस चीज़ में मेरा थोड़ा इंटरेस्ट है, उस चीज़ में थोड़ा रिसर्च कर रहा हूँ कि कैसे एक let us से 500 रुपीज़ में या 1000 रुपीज़ में एक salt water tank रख सकते हैं क्या गाइस? तो ये एक रिसर्च मेरा है और ऑब्वियसली ऑन गोइंग एक प्रोजेक्ट है। तो in the upcoming videos you will find video और series on very low tech salt water tank. और कह सकते हैं मैं ट्राई करूंगा 1000 से 2000 रुपीज़ के रेंज में कैसे हम एक salt water tank establish कर सकते हैं। आप अभी तो सोच रहे हैं कि क्या पागल है, 2000 में नहीं हो सकता, बट स्टिल ये थोड़ा some kind of research is going on in that direction. And definitely मेरा ये थॉट है कि कैसे एकदम low cost salt water tank बना सकते हैं, एंड सेम कैसे एकदम low tech planted tank मतलब 500 रुपीज़ में कैसे planted tank बना सकते हैं, जो DIY methods होते हैं, वो सारी चीज़ें मतलब ऑन गोइंग है, वो सारा एक्सपेरिमेंट है। Because guys मैं अपने चैनल पे कोई भी ऐसी चीज़ नहीं शेयर करता जो आपको शेयर कर दूँ उससे आपको लॉस हो। तो मैं जब एकदम डिटेल्ड एक्सपेरिमेंट कर लेता हूँ, जब खुद सेटिस्फाई हो जाता हूँ, तभी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो गाइज ये तो था, तो गाइज ये था मेरा पूरा जर्नी। तो गाइज मतलब ऑब्वियसली आप, मैं एक बात कहूँगा लास्ट में, अब वीडियो ख़त्म करते हैं, काफ़ी लंबी हो गई है, मेरी टीम की तरफ से भी हो गया कि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो गई है। तो गाइज़ मैं ये बस बोलना चाहूँगा इन the last कि अगर आपके पास पैसे नहीं हैं और आप इस हॉबी में रहना चाहते हैं गाइज़, तो आप जो भी आपके पास रिसोर्सेज है उस रिसोर्सेज को यूज़ करके, जो भी आपके पास फाइनेंस है, जो भी जितना भी आपका पैसा है उसको यूज़ करके इस aquarium हॉबी में रहिए और ट्राई करिए कि कैसे आपका इसमें बने रहें। Because जब भी आप, अगर आप एक टाइम के लिए इस हॉबी को रखेंगे, आपका इंटरेस्ट धीमे धीमे इंक्रीज होने लगेगा। और जब भी आपके पास बाई गॉड ग्रेस एक थोड़ा फाइनेंस होगा और पैसा होगा, तो आपकी हॉबी धीमे धीमे एक डिफरेंट लेवल पे चली जाएगी। जैसे कि आपको मैंने बताया कि एक छोटे 1 फीट के aquarium से लेकर आज गाइस आप देख सकते हैं मेरा हॉबी इस लेवल पे है कि लगभग 12 to 13 tanks हैं। उसमें जितने भी तरह के टैंक्स होते हैं, salt water, planted, turtle, bare bottom discus, fresh, मेरे को नहीं लगता कि कोई ऐसा टैंक बचा होगा जो मैंने दिमाग में नहीं सोचा है। तो almost all things I have actually touched till now. और ऑब्वियसली अभी और भी बहुत कुछ अंदर बचा है और भगवान ने साथ दिया और मेरे मतलब ऑब्वियसली पेरेंट्स ने और भी मेरे साथ वालों ने साथ दिया, तो इस हॉबी में और भी ग्रो करेंगे। और आप लोग प्लीज़ गाइस सपोर्ट करिए और सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे वीडियोस को। और आप अपने कमेंट्स गाइस नहीं करते हैं, जो भी आपके सजेशंस, आपको नहीं अच्छा लगता है वीडियो, प्लीज़ कमेंट करिए कि आपकी वीडियो में ये कमी है, ताकि मैं इंप्रूव हो सकूँ day by day. Improving is something I want on daily basis.
तो guys, in the last I request all of you guys to wish happy birthday to my dad in the comment section. और इन लास्ट में मैं यही बोलना चाहूँगा कि डैड जो भी आपने मतलब हमको सिखा, जो भी आज जहाँ पे भी हम हैं सब आपके ही वजह से हैं, आपको ही देख के हम इंस्पायर हुए हैं। और सो सभी चीज़ों के लिए मेरी तरफ से बहुत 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 thank you. मैं कुछ अभी कभी भी इसका मतलब जो एक आप बोल सकते हैं कि रिवर्ट बैक तो कर नहीं सकता, तो just I can say the thanks and again once again wish you very very happy birthday to you dad. And okay guys, then मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then.